हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का genuine classes में। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। पीटीटी 2022 की अगर हम बात करें तो तीसरी अलॉटमेंट लिस्ट यानी जो आपकी सेकंड वेटिंग लिस्ट है वो भी जारी हो चुकी है। आप सभी को पता है 7000 सीट रिक्त थी जो भी अब भर चुकी हैं, उनके लिए भी आपकी जो तीसरी अलॉटमेंट लिस्ट है वो जारी हो चुकी है। आप सभी ने देख लिया होगा, नहीं देखा तो आप लोग जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके चेक कर लीजिए। जो अलॉटमेंट प्रिंट लेटर है उस पर जाके क्लिक करना है, आपने जो जनरल डिटेल है वो फिल करनी है, जिसमें roll number, counselling ID, DO भी आप डालेंगे तो उसमें पता लग जाएगा कि आपको कॉलेज मिली है या नहीं मिली है। लास्ट टाइम अगर हम बात करें सेकंड जो यहाँ पर लिस्ट आई थी आपकी, उसमें काफ़ी सारे विद्यार्थियों का सिलेक्शन हुआ था। जैसे एससी कैटेगरी की बात करें साइंस के अंदर तो जिनके 340 नंबर थे, 45 नंबर थे, उनका भी सिलेक्शन हो गया था। तो मैं उन विद्यार्थियों के लिए बोलना चाहूँगा जिनके नंबर 300 प्लस है, जिनके नंबर 300 प्लस थे साइंस के अंदर, जो मेल है किसी भी कैटेगरी से है, तो एक बार चेक जरूर कर लेना, ठीक है। और अगर आप फीमेल हैं 280 नंबर से प्लस थे तो अभी आप लोग जो है यहाँ पर चेक कर लेना कि आपको कॉलेज अलॉट हुई है या नहीं हुई है। तो सभी विद्यार्थी यहाँ पर चेक कर लेंगे। और ऑलमोस्ट ये लास्ट ही लिस्ट मान लीजिए, इसके बाद में नहीं आएगी क्योंकि 7000 सीट खाली थी जिन पर लिस्ट आउट हो चुकी है। तो अगर 7000 के 7000 विद्यार्थी यहाँ पर एडमिशन ले लेते हैं तो इसके बाद में आपकी कोई भी लिस्ट नहीं आएगी। लेकिन हो सकता है एक लिस्ट आ जाए, अगर 1000 2000 भी यहाँ पर जो सीट है वैकेंट रह जाती है तो एक लिस्ट आ सकती है, लेकिन अब बहुत कम विद्यार्थियों का यहाँ पर सिलेक्शन होगा। तो जिनके नंबर कम है, जिनका पहली लिस्ट में, दूसरी लिस्ट में, तीसरे लिस्ट में नंबर नहीं आया है, अब वो कहाँ से बीएड करें? क्या वो अपनी आ, साल मतलब कि बचा सकते हैं क्या, या नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन करें? तो काफ़ी असमंजस की स्थिति में आप लोग होंगे। तो ऐसा ही एक वीडियो लेके आने वाला हूं कि अगर आपके पीटीटी में कम नंबर आए हैं या आपने पीटीटी दिया ही नहीं है तो भी आप लोग बीएड कर सकते हैं। तो कहां से बीएड करेंगे, कैसे करेंगे, आज शाम को बहुत ही शानदार वीडियो होगा, उसको जरूर देखना। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपके पीटीटी जो थर्ड लिस्ट है वो जारी हो चुकी है, जिनको भी कॉलेज मिला है आगे का प्रोसेस क्या होगा इस वीडियो में जानेंगे। तो एंड तक आपको वीडियो को देखना है। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पीटीटी 2022 की तीसरी अलॉटमेंट लिस्ट यहां पर जारी हो चुकी है, जिनका नंबर आ गया है अब उनको फीस जमा करवानी है। तो भाई आपको फीस जमा करानी होगी। तो यहाँ पर फीस जमा कब से कब तक आप करा पाएंगे? तो आज जो है आपके कल 18 तारीख थी, कल की डेट थी, तो आज से 19 तारीख से लेकर 19 नवंबर से लेकर 23 नवंबर तक आप लोग जो है ऑनलाइन बाईस हजार रुपये अपनी जो फी है वो जमा करा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में आपको जो है कॉलेज में उपस्थिति करना होगा, यानी आपको रिपोर्टिंग करनी होगी। और रिपोर्टिंग का जो समय है वो है आज से ही 19 नवंबर से लेकर 24 नवंबर तक आप कॉलेज में यहाँ पर रिपोर्टिंग कर सकते हैं, जिनको भी कॉलेज अलॉट हुई है। बहुत सारे विद्यार्थी कमेंट आ रहे हैं आप सभी के, सर हमें कॉलेज मिल गई है, हमें कॉलेज मिल गई है। तो जिनको भी कॉलेज मिल गया है, 7000 ये सीट थी, जिनका भी नंबर आ गया है वो अपनी फीस जमा करा दें और इसके बाद में रिपोर्टिंग करवा लें। डॉक्यूमेंट्स के ऊपर वीडियो बना रखी है, मैंने बता रखे हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके जमा होंगे। अब इसमें खास बात और थी कि आप लोग को पता है जब आपकी सेकंड वेटिंग लिस्ट आई थी, जब आपकी सेकंड जो वेटिंग लिस्ट है वो आई थी तो उसमें जो है आपने अपवर्ड मूवमेंट करवाया था, आपने अपवर्ड मूवमेंट करवाया था और ये कब से कब तक हुआ था, तो ये 14 तारीख से लेकर 16 तारीख के बीच में अपवर्ड मूवमेंट हुआ था। तो जिन्होंने अपवर्ड मूवमेंट करवाया था सेकंड लिस्ट वाले विद्यार्थी, वो भी अपना यहां पर नाम देख लेना कि आपकी कॉलेज चेंज हुई है या नहीं हुई है। सेकंड लिस्ट में जिन विद्यार्थियों का नाम आया था एक बार चेक कर लो कि अपवर्ड मूवमेंट करवाने के बाद आपको कॉलेज चेंज हुई है या वही है, वही है तो आपको फीस जमा पहले ही आपकी हो चुकी है, आपका एडमिशन उसी कॉलेज में हो जाएगा, और चेंज हो गई है तो वो दूसरी कॉलेज में आप लोग रिपोर्टिंग कर लीजिए। तो सभी विद्यार्थियों को जिनका भी अलॉटमेंट लिस्ट में नाम आया है, जिनका एडमिशन अभी तक नहीं हुआ है, वो एडमिशन करवाइए, फीस जमा करवाइए, इसके अलावा रिपोर्टिंग करिए, अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कराइए, ठीक है ना। साथ ही मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि अब ऐसे विद्यार्थी होंगे जो सोच रहे होंगे कि एक और अपवर्ड मूवमेंट ऑप्शन आएगा क्या, तो पता नहीं आएगा या नहीं आएगा। अगर आता है तो एक और लिस्ट आपकी और आ जाएगी, लेकिन मुझे कम चांस लग रहे हैं कि नहीं आएगा, ठीक है ना। साथ ही मैं आपको ये बता देता हूं कि हमने एक वीडियो बनाया भी रिसेंटली, काफी सारे विद्यार्थी देख चुके हैं कि बीएड फर्स्ट ईयर का जो पाठ्यक्रम है, जो आपका सिलेबस है, एग्जाम पैटर्न है, वो क्या है, कितने पेपर आपके होते हैं, कितने नंबर के होते हैं, पास होने के लिए कितने नंबर लाने हैं आपको। तो यहां पर एक बहुत ही शानदार वीडियो बनाई है, कल ही हमने डाली है यूट्यूब पर, तो आप लोग देख सकते हैं। उसमें सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा, थ्योरी कितने नंबर की होती है, प्रैक्टिकल कितने नंबर के होते हैं, टोटल आपका कितने नंबर का होगा, तो अच्छे से हमने समझा दिया है। वीडियो को जरूर देखना आप लोग। और ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बता दी है। साथ ही आज शाम तक एक वीडियो आने वाला है, जिनका पीटीटी में नंबर नहीं आया, जिनको कॉलेज अलॉट नहीं हुई है, या जिन्होंने एग्जाम दिया ही नहीं था लेकिन वो बीएड करना चाहते हैं, तो उनके लिए बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है जो मैं आपको शाम को बताऊंगा। तो इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।